नमस्कार दोस्तों, मैं नीरज और आप सभी का आज की वीडियो में स्वागत है। दोस्तों, जो आप सामने ये खूबसूरत सा फूल देख रहे हैं ये gazania का है। तो gazania में फ्रेंड्स आपको बहुत सारे कलर्स मिल जाए मिल जाते हैं। तो आज हम इसी प्लांट की केयर के बारे में बात करेंगे। आप इस तरीके से कितने खूबसूरत फ्लावर्स इसी तरीके से ले सकते हैं। तो उससे पहले दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कीजिए और साथ ही बेल वाले आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको मेरी आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। दोस्तों, ये gazania का प्लांट है, ये विंटर प्लांट है, इसको सर्दियों में ग्रो किया जाता है। आप इसको सीड से भी ग्रो कर सकते हैं और इसकी कटिंग भी लग जाती है। और दोस्तों मैं बताऊं, जैसे आप इस फ्लावर को एक ही पॉट में एक ही प्लांट ग्रो करते हैं तो इसके नीचे से बेबी प्लांट्स भी निकलते हैं, जिससे आप डिवाइड करके इनको मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं। तो इसमें आपको बहुत सारे कलर्स और अच्छे अच्छे फ्लावर्स मिलते हैं। तो ये विंटर का बहुत ही हार्डी प्लांट है, जिसे रफ एंड टफ कह सकते हैं। आप इसे एक गमले में एक ग्रो कीजिए तो ये आपको अच्छे से फ्लावरिंग करेगा और इसकी ये गमले में फैल जाता है और इसमें बहुत सारे फ्लावर्स निकलते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों, अगर आप इस प्लांट को लगाते हैं तो उसको आप लगाने के लिए, जैसे मैं सभी प्लांट्स की मिट्टी तैयार करता हूं तो आप भी इसके लिए वेल ड्रेन मिट्टी तैयार कीजिए। वैसे तो ये किसी भी मिट्टी में आप इसे ग्रो कर सकते हैं, ये हार्डी प्लांट है, ये आसानी से ग्रो हो जाता है। आप अगर इसके लिए वेल ड्रेन मिट्टी तैयार करेंगे तो वो ज़्यादा अच्छा है। इसकी मिट्टी रेडी करने के लिए आप इसमें एक हिस्सा गार्डन सॉइल, एक हिस्सा वर्मी कंपोस्ट और एक हिस्सा नीम की खली मिला के आप इस प्लांट को लगा दीजिए। और इस प्लांट की मिट्टी में चारों तरफ आप इसमें फंगिसाइड पाउडर भी थोड़ा ऐड कर दीजिए। अब बात करते हैं इसकी वाटर रिक्वायरमेंट की। तो आप जब इस प्लांट को लगाएंगे तो इसको भरपूर तरीके से एक बार पानी दीजिए और आप इसको धूप में रख दीजिए और इसमें आप अधिक पानी ना डालें। अगर आप इसमें अधिक पानी डालेंगे तो इसकी रूट्स में फंगस लग जाता है और इसकी पत्तियों पे भी पेस्ट जो रस चूसक कीड़े हैं वो लग जाते हैं। इसका बहुत अधिक पानी की रिक्वायरमेंट नहीं रहती। जब आप इसकी ऊपर की मिट्टी सूखी दिखाई दे तब आप इसमें वाटर ऐड कर दीजिए। वैसे सूखी मिट्टी में भी आराम से एक बार एक दिन आधा दिन एक दिन आराम से रह लेता है। अब बात करते हैं इसके सनलाइट रिक्वायरमेंट की। तो इसको सनलाइट बहुत पसंद है। आप इसको फुल सनलाइट में रखिए। आप इसको पूरा दिन की सनलाइट देंगे तभी आपको फ्लावरिंग प्रोड्यूस करेगा और अधिक फ्लावरिंग देगा। अगर आप इसको सनलाइट में नहीं रखते हैं, किसी शेड एरिया में रख देते हैं या फिर जहाँ पे एक या दो घंटे की धूप आती है तो वहाँ पे ये प्लांट बुशी तो होगा, ग्रीन तो रहेगा, बढ़ेगा भी, लेकिन ये इस तरीके से फ्लावर नहीं देगा।
तो आप इसे कोशिश कीजिए वहाँ पे रखिए जहाँ पे इसको पूरे दिन की सनलाइट मिले। अब बात करते हैं इसकी फर्टिलाइज़र रिक्वायरमेंट की। तो इसको ज़्यादा फर्टिलाइज़र रिक्वायरमेंट की आवश्यकता नहीं है। आप इसे वर्मी कंपोस्ट, जब आप इसे लगाएंगे तो इसमें वर्मी कंपोस्ट डाल के लगा दीजिए। बाकी आप इसे महीने में एक चम्मच दो चम्मच वर्मी कंपोस्ट डाल दीजिए। और अगर ये फ्लावर है, अगर आप इसमें केमिकल यूज़ करना चाहते हैं तो आप इसे तीन चार दाने डीएपी के दे सकते हैं। बाकी इसको अधिक खाद की रिक्वायरमेंट नहीं रहती। अब बात करते हैं इस पर होने वाले पेस्ट अटैक की। तो आप इसमें ज़्यादा वाटरिंग करते हैं और नहीं ख्याल करते हैं तो इस पर पेस्ट भी अटैक कर जाते हैं। तो उसके लिए आप नीम ऑयल का स्प्रे का यूज़ कर सकते हैं। आजकल तो एग्रीकल्चर की शॉप पे रेडी टू नीम ऑयल आते हैं, जिसमें सिर्फ आपको पानी में मिक्स करके आप स्प्रे कर सकते हैं, वो ज़्यादा अच्छे रहते हैं। अगर आप इस प्लांट को एक ही पॉट में दो लगाएंगे तो ये नीचे से इसके बेबी प्लांट्स भी कम निकलेंगे और ये फ्लावरिंग भी थोड़ी कम करेगा। तो आप इसे सिंगल ही पॉट में एक फ्लावर ग्रो कीजिए, एक प्लांट ग्रो कीजिए, तो आपको अच्छी फ्लावरिंग मिलेगी। जब आपके फ्लावर इस तरीके से सूख जाते हैं तो आप इस तरीके से इनको रिमूव कर दीजिए, तो आपके फ्लावर्स भी अच्छे से और बनेंगे। ये इसी तरीके से नीचे से इसके बेबी प्लांट्स निकलते रहते हैं और ये ग्रोथ लेता रहता है। ये आपके पूरे पॉट को कवर कर लेगा और ये फूलों से भर जाएगा और प्लांट से भी। तो इसकी यही ख़ास ज़रूरी जो बातें हैं, मेनली आप इसको फुल सनलाइट में रखिए, इसको सनलाइट बहुत पसंद है, और इसको ओवर वाटरिंग ना कीजिए। इसकी मिट्टी ऊपर की ड्राई होने के बाद ही आप इसमें वाटर ऐड कीजिए। बाकी ये बहुत ही हार्डी प्लांट है और इसको कुछ ज़्यादा केयर की ज़रूरत नहीं है। तो उम्मीद है दोस्तों आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई होगी। तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ।